Dear students, welcome to Microtech channel. तो आज के वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं about the timing diagram, timing diagram of IOW. IOW means input output write machine cycle. Input output write means हुआ कि microprocessor से डेटा आउटपुट पोर्ट पर सेंड करना है। वो आउटपुट पोर्ट पर सेंड करना है मीन्स उसको डिस्प्ले करना है या स्टोर करना है, तो कौन सा ऑपरेशन होगा? आउटपुट पोर्ट पर राइट ऑपरेशन होगा। क्लियर है? तो आउटपुट पोर्ट पर राइट ऑपरेशन होगा और इनपुट आउटपुट राइट करना है तो राइट आउटपुट पर होता है सिर्फ, तो आउटपुट का राइट होगा, तो आउटपुट पोर्ट पर सेंड भी किया जाएगा डेटा इसमें। तो सबसे पहली बात आती है कि इसको ड्रॉ करेंगे कैसे, IOW लिखेंगे इस ब्लॉक में। और दूसरी चीज़ आपको कुछ चीज़ें मालूम होनी चाहिए इसके पढ़ने के पहले कि इसमें <clears throat> IOW में, IOW में कितने टी स्टेट खर्च होते हैं, थ्री टी स्टेट्स खर्च होते हैं, थ्री टी स्टेट्स। तो हमने यहाँ पर थ्री टी स्टेट्स बनाए हैं, T one, T two and T three. Timing diagram में टी इक्वल टू क्या होता है, टाइम पीरियड होता है कि एक क्लॉक पल्स का टाइम पीरियड है, वो clock pulse T equal to one upon F होता है, टी इक्वल टू होता है वन अपॉन एफ। एफ का मतलब microprocessor की ऑपरेटिंग फ्रिक्वेंसी कितनी होती है, one upon operating frequency three mega hertz होती है, थ्री मेगा हर्ज। तो आएगा टी इक्वल टू कितना, जीरो पॉइंट थ्री माइक्रो सेकेंड समय निकल के आएगा इसका, जीरो पॉइंट थ्री माइक्रो सेकेंड, मतलब यहाँ से यहाँ तक का टाइम जीरो पॉइंट थ्री माइक्रो सेकेंड है। तो ये टोटल IOW में जीरो पॉइंट नाइन माइक्रो सेकेंड का समय लगेगा ये एग्जीक्यूट होने। माइक्रो सेकेंड मीन्स बहुत कम टाइम में बहुत ही स्पीड से काम करता है eight zero eight five microprocessor. तो यहाँ पर हम दूसरी चीज़ हमें क्या रिक्वायरमेंट होगी, ये एड्रेस लाइंस भेजने की। ये एड्रेस लाइंस क्वेश्चन होता है microprocessor में कौन कौन सी एड्रेस लाइंस होती हैं। ये एड्रेस लाइंस microprocessor में एक हायर ऑर्डर बाइट होती है, ए जीरो टू ए फिफ्टीन होता है। और दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है A D zero two, A D zero two A D seven होता है, A D zero two A D seven. अब A D zero two A D seven कैसी पिन है, ये मल्टीप्लेक्स्ड पिन है। और मल्टीप्लेक्स्ड पिन्स कैसी होती हैं, मल्टीप्लेक्स पिन्स में क्या होता है, वह इससे एड्रेस भी फ्लो होना है, इस पिन से एड्रेस भी फ्लो होना है और डेटा भी फ्लो होना है। लेकिन कब एड्रेस फ्लो होना और कब डेटा फ्लो होना है, तो टी वन टाइम में, टी वन टाइम में microprocessor जो है एड्रेस सेंड करता है किसको, इन आउटपुट पोर्ट को। आउटपुट पोर्ट का एड्रेस सेंड करेगा। वो आउटपुट पोर्ट का एड्रेस कितने बिट का होता है, पोर्ट एड्रेस, पोर्ट एड्रेस कितने बिट का होता है, एट बिट का होता है। ये पता होना चाहिए, नहीं है तो अभी सीखिए। इनपुट पोर्ट का एड्रेस एट बिट का, आउटपुट पोर्ट का एड्रेस बिट होता है। Two to the power eight किया जाए तो टू फिफ्टी सिक्स आएंगे, मतलब आउटपुट पोर्ट दो सौ छप्पन कनेक्ट है और टू फिफ्टी सिक्स कनेक्ट है, तो इनकी रेंज कितनी आएगी, जीरो जीरो एच टू कितना एफ एफ एच जाएगा। Zero zero H two F F H का मतलब है eight times zero, eight times zero से एट टाइम्स बन जाएगा। इसकी वैल्यू निकाल दूं, एफ की value one one one, again F की value one one one, clear है। तो इसकी वैल्यू निकालेंगे फोर बिट का तो जीरो आएगा, जीरो आएगा, एफ की वैल्यू वन है, वन है, तो zero zero H two F F H port का टोटल एड्रेस होता है, मीन्स एट बिट का पोर्ट एड्रेस होता है, जबकि मेमोरी का एड्रेस सिक्सटीन बिट का होता है। तो मेमोरी में एड्रेस भेजना है तो दोनों की रिक्वायरमेंट होती है। यदि इनपुट पोर्ट और आउटपुट पोर्ट में से किसी को भी भेजना है तो एट बिट के पोर्ट एड्रेस की रिक्वायरमेंट होती है। अब क्वेश्चन उठता है, एट बिट का पोर्ट एड्रेस है तो सिक्सटीन बिट का एट बिट का ये है, एट बिट का यहाँ है, तो यहाँ पर तो मल्टीप्लेक्स है। तो जब ये मल्टीप्लेक्स है तो इनको अलग कैसे किया जाएगा कि एड्रेस का फ्लो होगा और डेटा का फ्लो होगा। तो एड्रेस फ्लो होगा तो A zero to A seven काम करेगा इसमें, और डेटा फ्लो होगा जब तो D zero to D seven काम करेगा। अब A zero to A seven कब काम करेगा ये पता होना चाहिए। इसकी वैल्यू डी मल्टीप्लेक्सिंग के लिए एक पिन होती है A L E. A L E का मतलब क्या है, A L E equal to one. A L E equal to one होगा तो एड्रेस फ्लो होगा इस मल्टीप्लेक्स पिन से, डी मल्टीप्लेक्स होगा, A L E equal to one होगा तो A zero to A seven काम करेगा। इसमें A zero to A seven और D zero to D seven दोनों हैं, तो एड्रेस फ्लो करेगा, A zero to A seven काम करेगा when A L E की वैल्यू वन है। दूसरी चीज बता दें, when A L E की वैल्यू जब जीरो हो जाएगी, ए एल ई की वैल्यू कितनी है, वन है, और ए एल ई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो इसी इस बस से इसकी बात कर रहे हैं हम, तो इसी बस से अब डेटा फ्लो होगा। डेटा फ्लो होगा तो कौन सा काम करेगा, D zero to D seven काम करेगा, और जब ए एल ई की वैल्यू वन होगी तो एड्रेस फ्लो होगा। अब क्वेश्चन होता है T one T two T three time है अपने पास, तीन टी टाइम में से कब एड्रेस फ्लो होगा कब डेटा फ्लो होगा। तो ध्यान से सुनिएगा, जब हमें एड्रेस भेजना होता है तो एड्रेस microprocessor कौन से टाइम में करता है, हमें ये समझना टी वन टाइम में कौन सा ऑपरेशन होगा, टी टू टाइम में कौन सा ऑपरेशन होगा, टी टी थ्री टाइम में कौन कौन से ऑपरेशन कब क्या होंगे इसमें। तो टी वन टाइम में टी टी वन टाइम में सिर्फ पोर्ट का एड्रेस सेंड किया जाता है, पोर्ट का एड्रेस। तो ए, वो एट बिट का एड्रेस है, तो हमें एड्रेस लाइंस कितनी चाहिए, हमें चाहिए A zero to A seven. तो टी वन टाइम में A zero to A seven चाहिए, तो ए एल ई की वैल्यू कैसी होनी चाहिए, टी वन टाइम में ए एल ई की वैल्यू हाई होनी चाहिए, वन पर होना चाहिए। क्लियर है।
पहली बात तो ये समझ में आ गई। और टी वन टाइम में एड्रेस फ्लो होता है, तो देखिए टी वन टाइम में, टी वन टाइम में यहाँ से लेके इतना टाइम टी वन टाइम में इसमें एड्रेस फ्लो करना है। यदि इसमें एड्रेस फ्लो करना है तो कौन सा एड्रेस जाएगा यहाँ पर, इसमें इस बस से। जब ए एल ई की वैल्यू देखिए यहाँ पर ए एल ई की वैल्यू हाई है, टी वन टाइम में ए एल ई लो आ रहा था, लो से हाई हो गया ए एल ई की वैल्यू, जो हमने हाई लिखा था यहाँ पर वन पर, हाई का मतलब वन। और जब ए, ए हाई पर होगा तो इस बस से क्या फ्लो होगा, क्या एट बिट का पोर्ट एड्रेस। तो कितने बिट का होगा वो port address, eight bit, eight bit, eight bit क्या पोर्ट क्या एड्रेस, एट बिट का पोर्ट एड्रेस फ्लो होगा। क्वेश्चन होता है एट बिट का चाहिए था, सिक्सटीन बिट का था आपके पास, तो ये वाली बस क्या करेगी उस टाइम, इस बस की सही कहें तो रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन जब ये खाली नहीं छोड़ते हैं इसको, जब भेजते हैं तो जैसा डेटा इसमें एट बिट का पोर्ट एड्रेस जाता है बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेम डेटा इसमें भी एट बिट पोर्ट एड्रेस जाता है, इसमें भी एट बिट पोर्ट एड्रेस जाता है, पोर्ट एड्रेस फ्लो होता है। जो इसमें फ्लो होगा वही इसमें फ्लो होगा। अभी एक एग्जाम्पल लेंगे थोड़ी देर बाद, पहले इसको कंप्लीट करते हैं थ्योरेटिकल, फिर एक एग्जाम्पल के साथ समझाएँगे। तो यहाँ पर कुछ लिखेंगे, डेटा लिखेंगे एट बिट का, इसमें भी डेटा लिखेंगे। यदि हमने जी टू फाइव एच इसमें लिखा तो टू फाइव एच इसमें होगा, सेम डेटा होता है। यदि इसमें एफ एट एच है तो इसमें एफ एट एच, इसमें जो है ए एफ एच है तो इसमें ए एफ एच, इसमें सिक्स थ्री एच है तो सिक्स थ्री एच इसमें, इसमें एफ एफ एच है तो इसमें भी एफ एफ एच, मतलब सेम डेटा जाता है दोनों में, जबकि हमें रिक्वायरमेंट सिर्फ एट बिट के डेटा की है, ठीक है। तो अब आते हैं हम कि टी वन टाइम को कंप्लीट करते हैं। इसका ए एल ई का रोल टी वन टाइम में हाई होगा, क्लियर है। टी वन टाइम में हाई होना बहुत जरूरी है, तभी एड्रेस फ्लो हो पाएगा। डीमल्टीप्लेक्सिंग में ऐसा होता है। अब इसके बाद क्या होगा, <clears throat> ये टी वन टाइम की अभी बात चल रही है, तो इसमें तीन सिग्नल की और रिक्वायरमेंट होगी। कौन कौन से सिग्नल की रिक्वायरमेंट होगी हमें, हमें तीन सिग्नल की और रिक्वायरमेंट होगी। I O oblique M bar, read bar, read bar. I O oblique M bar क्या होता है, इसकी value I O oblique M bar की वैल्यू कितनी हो सकती है, आई ओ ऑब्लिक एम बार की वैल्यू या तो वन हो सकती है, एक, एक पेन है एक वायर है, इसकी वैल्यू या तो जीरो हो सकती है या फिर वन हो सकती है। जब इसकी वैल्यू जीरो होती है तो कौन सा काम होता है, मेमोरी से रिलेटेड काम होता है। और जब इसकी वैल्यू वन होती है तो इनपुट आउटपुट से रिलेटेड काम होता है। जब इसकी वैल्यू अब डिसाइड करना हमें इस टाइम आई ओ डब्ल्यू में हमें जीरो चाहिए वैल्यू या वन चाहिए, क्लियर है। ये आपको सोचना होगा कि इनपुट आउटपुट राइट करना है तो मेमोरी से रिलेटेड ऑपरेशन कराना है, इनपुट आउटपुट से रिलेटेड। अब इस बात का आंसर देने के लिए इसको देखना पड़ेगा किसका timing diagram आप खींच रहे हैं। इनपुट आउटपुट राइट मशीन का साइकिल का है तो आईओ चाहिए हमें, आईओ आईओ चाहिए तो आईओ ऑब्लिक एम बार कैसा होना चाहिए, आईओ ऑब्लिक एम बार वन होना चाहिए। तो यहाँ पर तीन पिने हैं, एस जीरो एस वन और आईओ ऑब्लिक एम बार।
I oblique M bar, तीन पिन है। तो ये तो कम कॉम्बिनेशन में काम करती हैं हमेशा। कौन कौन से इसकी वैल्यू होती है, जीरो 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 वन या वन जीरो या वन वन। तो ये चार ऑप्शन होते हैं। टेबल आपको पहले से लर्न होना चाहिए जब आप जो है timing diagram पढ़ने आए, यही हेल्प करती है। यहाँ पर क्या होगा, कौन सा ऑपरेशन होगा, ऑपरेशन कौन सा होगा, ऑपरेशन कौन सा होगा, कौन सा ऑपरेशन होगा भाई इसमें। इसमें क्या होता था, जब जीरो जीरो या जीरो एस वन की वैल्यू है तो हल्ट होता था, और जब जीरो वन है तो राइट होता था और रीड होता था, इसमें होता था ऑप कोड फैच। अब इन चार में से इस टाइम हम क्या कर रहे हैं, रीड कर रहे हैं, राइट कर रहे हैं, या फिर ऑप कोड फैच कर रहे हैं। ऑप कोड फैच का timing diagram तो है नहीं, तो ऑप कोड फैच तो नहीं कर रहे हैं, क्लियर है। हल्ट भी नहीं कर रहे हैं क्योंकि प्रोग्राम का एंड करने को हल्ट बोलते हैं, हल्ट भी नहीं कर रहे हैं। अब दो में से एक होगा तो यहाँ पर रीड कर रहे हैं, राइट कर रहे हैं, इसको देख के ही इसका जवाब मिलेगा। रट, रटना नहीं है, बहुत आराम से पढ़ना, रटना नहीं है, बहुत आराम से पढ़ना है। तो यहाँ पर आई ऑब्लिक एम बार में कौन सा चाहिए हमें, रीड करना है राइट, यहाँ पर राइट करना है तो ए वाला चाहिए हमें। एस जीरो एस वन की वैल्यू कैसी होनी, एस वन की वैल्यू जीरो होना चाहिए और एस नॉट की वैल्यू वन होना चाहिए। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू जीरो होना चाहिए और इसकी वैल्यू वन होना चाहिए। राइट ऑपरेशन होना, इनपुट आउटपुट राइट, राइट के लिए इनकी वैल्यू जीरो वन होती है। यदि रीड करना होता तो इसकी वैल्यू वन होती, इसकी वैल्यू जीरो। यदि ऑप कोड फैच करना होता तो दोनों की वैल्यू वन होती, क्लियर। और हल्ट करना है, एंड ऑफ प्रोग्राम करना है तो दोनों की वैल्यू जीरो होती। अब आई ऑब्लिक एम बार दो में से कौन सा चाहिए हमें, कौन सा चाहिए, इनपुट आउटपुट के लिए आई ऑब्लिक एम बार की वैल्यू कितनी चाहिए हमें, वन चाहिए। तो यहाँ पर क्या लगना चाहिए, वन हो जाएगा तो इनपुट आउटपुट रिलेटेड ऑपरेशन होगा, क्लियर है। अब आते हैं टी वन टाइम में, इसको भी बन गए। ए वाला देखिए, ए वाला जब बना है, ई एल ई कभी भी बना, किसी का भी timing diagram खींचिए, सिर्फ टी वन टाइम में हाई करना है हम और बाकी में लो निकाल देना है। T two, T three, T four भी है, टी फाइव भी, टी सिक्स भी है, तब भी इसमें जो है आपको लो निकालना है। आप दिमाग में सेट कर लो, ई एल ई सिर्फ टी वन टाइम में हाई होता, किसी का भी timing diagram खींचे, टी वन टाइम में हाई बाकी में लो, ठीक है। एक चीज हमेशा के लिए सीख लो सभी timing diagram के लिए, ये बहुत सारी पिनें कॉमन है। दूसरी आती है S I oblique M bar, S zero S one, तीन वायर हैं, तीन वायर की हमने बस बना दी है। हम इसको अलग अलग भी बना सकते थे, या एस जीरो एस वन को लो हाई लो हाई तीनों वायर को अलग अलग दिखा देते, जैसे दो वायर ये अलग दिख रहे हैं ऐसे वो तीन दिखते, तीन अलग दिखते तो बहुत गंदा सा फिगर लगता, इसलिए हमने बस ही बना दी। इसमें तीन वायर हैं इस बस में, इसमें एट वायर है, इसमें भी एट वायर हैं, क्लियर है। अब इसमें ये ना सोचें कि एड्रेस भी फ्लो हो रहा है, डेटा भी फ्लो हो रहा है तो इसमें सिक्सटीन वायर हो, नहीं, एट ही वायर है, तभी तो मल्टीप्लेक्सिंग की गई थी आठ वायर बचाने के लिए उसी वायर से, क्योंकि ये निश्चित है microprocessor में वन म्यू पी Sends address then then eight data lines are free. जब एड्रेस फ्लो करते हैं तो डेटा नहीं फ्लो हो सकता है, और जब डेटा फ्लो करते हैं तो एड्रेस नहीं फ्लो हो सकता। दो में से एक ऑपरेशन करना है तो हमने ई पेन ई, ई, जो है मल्टीप्लेक्सिंग की डी मल्टीप्लेक्सिंग के लिए ए एल ई लगाई। ए एल ई का मतलब address latch enable. Address latch enable क्यों रखा है इसका नाम? एड्रेस को लैच के थ्रू, डी लैच लगा होता है इसमें। डी मल्टीप्लेक्सिंग वाला हमारे उसमें वीडियो देखिए प्ले लिस्ट में, need of multiplex, how demultiplex the AD zero two AD seven, वो वाला वीडियो देखेंगे, एक एक चीज का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो इनकी डी मल्टीप्लेक्सिंग हो गई जो भी है, यहाँ पर समझ रहे होंगे एट ही वायर हैं, या तो एड्रेस एक टाइम में या तो एट बिट का एड्रेस फ्लो होगा या एट बिट का डेटा फ्लो होगा, दोनों एक साथ नहीं होने हैं। क्लियर है। अब आते हैं हम, इनको रीड करना था या राइट करना था तो कंट्रोल सिग्नल चाहिए। जब इनपुट आउटपुट पोर्ट पर एड्रेस पहुंच गया तो वो कहेगा करना क्या है, तो आपको एक कंट्रोल सिग्नल भेजना पड़ेगा। कौन सा कंट्रोल सिग्नल? कंट्रोल सिग्नल सिर्फ दो होते थे जो microprocessor की microprocessor से निकलते थे, एक रीड बार एक राइट बार, बस दो ही कंट्रोल सिग्नल होते थे। तो एक यहाँ पर रीड करना है या राइट करना है, इनपुट आउटपुट राइट करना है, डब्ल्यू लिखा हुआ है, राइट करना है तो राइट बार चाहिए कंट्रोल सिग्नल, तो हमने राइट बार लिखा। अब क्वेश्चन उठता है कि राइट बार कब करना है? टी वन टाइम में तो राइट करना नहीं था, क्योंकि टी वन टाइम में तो एड्रेस भेजा था हमने, टी वन टाइम में तो एड्रेस ही भेज रहे थे। जब टी वन टाइम में एड्रेस भेज रहे थे, क्लियर है, तो उससे क्या होगा, उस टाइम एड्रेस भेज रहे थे तो एड्रेस ही जाएगा उससे टी वन टाइम में। जब एड्रेस भेजना है तो ना रीड करना है ना राइट करना है एड्रेस भेजते समय, तो रीड बार राइट बार कैसा होना चाहिए, राइट बार हाई होना चाहिए। तो राइट बार, क्योंकि राइट ऑपरेशन अभी नहीं होना टी वन टाइम में, इसलिए हाई है। और टी टू टाइम में क्या हुआ, टी टू से टी थ्री टाइम में इतने ही टाइम के लिए जितना बना है, इसको थोड़ी सा आगे पीछे कर सकते हैं, इसको यहाँ तक ला सकते थे, यहाँ तक ला सकते थे, यहाँ पर वेरिएशन कर सकते हैं, इसको भी यहाँ पर थोड़ी सा वेरिएशन कर सकते हैं, बिल्कुल रटना जाए, इस पेन के पहले लोना हो जाए बस इस, इस, इस लाइन के, और ए वाला इस लाइन के 50% से ज़्यादा ही ऐसा ना हो यहाँ तक ही ले जान लो, यहाँ पर हाई करके दिखा दें, भले ही आप यहाँ से लाएं ऐसे हाई करें तो भी चलेगा, ठीक है, थोड़ी सा वेरिएशन चलता है। अब यहाँ पर राइट बार तो हो गया, लेकिन microprocessor को तो राइट होना है, यहाँ पर कौन सा होना, मेमोरी का राइट होना है या किसका राइट होना है, अभी बताइए सही लिखा है या गलत लिखा है, इसको आपको बताना होगा। बताइए सही लिखा है या गलत लिखा है। कंट्रोल सिग्नल हम थोड़ी सी हेल्प कर दें आपकी, तो आपको अपने से बताना है ये सही लिखा है या गलत लिखा है। क्लियर है? तो हम यहाँ पर समझा देते हैं आपको, यहाँ पर समझाते हैं आपको, क्या समझाते हैं कि ये रीड बार, देखिए रीड दो कंट्रोल सिग्नल थे, सिर्फ दो कंट्रोल सिग्नल थे। जब आई ओ ऑब्लिक एम बार Read bar, I O oblique M bar ऐसे लिखें, I O oblique M bar, R D bar और डब्ल्यू आर बार। जब तीन कंट्रोल सिग्नल को मिक्स कर दिया था हमने, जब तीनों को एक साइड लिया था, कंबाइन किया तो थ्री इंटू एट डिकोडर बना था। तीन इनपुट दे रहे थे, आठ आउटपुट आ रहे थे, आठ में से चार ही बैलेट निकले थे। और चार बैलेट जो निकले थे कौन कौन से निकले थे? Memory read bar, memory write bar, I O R bar, I O W bar, इन्हीं को बोलते हैं जनरेटेड कंट्रोल सिग्नल्स। तो microprocessor में चार जनरेटेड कंट्रोल सिग्नल्स थे, कौन कौन से? एम ई एम आर बार, मैं यहाँ लिख देता हूँ शॉर्ट में, M E M R bar मतलब एम ई एम का मतलब मेमोरी, आर का मतलब रीड, और कैपिटल में ही लिखें एम ई एम का मतलब मेमोरी और राइट, डब्ल्यू का मतलब write, memory write control signal generate हुआ। एक और हुआ था I O R control signal bar लगा था क्योंकि वहां पर बबल लगा था, और यहाँ पर एक चौथा हुआ था आई ओ डब्ल्यू बार। तो बताइए इनपुट आउटपुट राइट करना है तो ये सही लिखा है या गलत लिखा है? अगर गलत है तो इनमें से कौन सा होगा? अगर गलत लिखा है तो इनमें से कौन सा होगा, फिर ये बताना है, ठीक है। अभी ये जानबूझ के ये लिखा गया है ताकि बच्चा आपका दिमाग यहाँ दिमाग काम करना चाहिए, सही या गलत है। क्लियर? तो ये गलत है या सही है? बिल्कुल सही बताया, बिल्कुल सही बताया, गलत है। तो फिर सही क्या होगा इनमें से? ये हो सकते हैं, अच्छा ये तो हो ही नहीं सकते क्योंकि मेमोरी रिलेटेड ऑपरेशन कर ही नहीं रहा, ये तो कट गए। अब दो बचे, I O R input output read और इनपुट आउटपुट राइट। तो इनपुट आउटपुट रीड का Timing Diagram खींच रहे हैं, इनपुट आउटपुट रीड का, तो आई ओ डब्ल्यू बार चाहिए आपको। तो यहाँ पर राइट बार ए था तो राइट बार ए चाहिए, तो इसको क्या होना चाहिए था? ये जानबूझ करके लिखा था सही कि बच्चा जो है पढ़ेगा तो अपना कॉन्सेप्ट लगा लेगा यहाँ पर, ठीक है ना। इससे ये पता लगता है। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, आई ओ आर बार या W bar? I O W bar. I O W bar का मतलब है input output write. Input output write का मतलब क्या होगा कि राइट ऑपरेशन टी वन टाइम में नहीं होता, जैसे यहाँ पर राइट ऑपरेशन नहीं होते, ऐसे कोई मतलब ये दोनों कंट्रोल सिग्नल हंड्रेड परसेंट सेम जाएंगे, हंड्रेड परसेंट सेम यहाँ पर। क्लियर है? तो ये चार सिग्नल आप गांठ बांध के सीख लो कि बिल्कुल ऐसे ही शकल से बनेगा, A L E T one time में हाई, ये ऐसा ही बनेगा शकल से, सिर्फ यहाँ लिखने का जो रेड कलर से हमने लिखा है, ये लिखने भर का सिर्फ चेंज हो जाएगा और कुछ नहीं होगा चार सभी मशीन साइकिल्स में। तो ये रटना नहीं है, इसके लिए टेबल हमने बनाई थी एस जीरो एस वन की आई ऑब्लिक मेंबर, वो टेबल अगर याद है, हल्ट राइट रीड और ओ एफ, बस उतना। अब इसके बाद यहाँ पर एक काम रह गया, यहाँ पर छोटे छोटे से रेड मार्कर से हमने सर्कल बनाए हैं और ये कनेक्ट नहीं किए, इसका कनेक्शन कहाँ होगा भाई, इनका कनेक्शन कहाँ होगा, इसका मतलब क्या है, क्यों ऐसे बनाए गए। अभी ये खाली पड़ा है, इसकी चर्चा नहीं की हमने, अभी करेंगे बाद में जब सब तैयारी हो जाएगी। तो इसका मतलब है जब राइट बार कंट्रोल सिग्नल, जब राइट बार जो जीरो हाई करते तो यहाँ पर तो हाई इंपीडेंस होता था, जीरो इतने को लिखते थे हम, और वन कितने को लिखते थे, वन इतने को लिखते थे।
वन इतने को लिखते थे, बीच में गैप होता था इसको वन लिखते थे, ऐसे जाता था सिग्नल। देखो इसके बीच में वन और जीरो वन जीरो, तो इसको जीरो लिख देते थे हम, इसको वन लिख देते थे, क्लियर है। लेकिन इन बीच में होता था, बीच में तो हाई इंपीडेंस कहलाता है वो। बीच में अगर होता है तो ना लो सिग्नल है ना हाई सिग्नल, दोनों में से कोई सिग्नल फ्लो ना हो, फिजिकली कनेक्टेड हो, tie state buffer, tie state buffer, clear है। तीन स्टेट होती नहीं टाई स्टेट का मतलब, एक जीरो एक वन एक हाई इंपीडेंस जेड, क्लियर है। जेड का मतलब फिजिकली कनेक्टेड है सर्किट में, लेकिन क्या है वो कोई सिग्नल नहीं फ्लो करा रहा है, ना दो वोल्ट जा रहा है ना चार वोल्ट जा रहा है, ना लो वोल्टेज जा रहा है ना हाई वोल्टेज, जबकि फिजिकली कनेक्ट है। वो डी जो है उसका बफर का काम है, ठीक है ना, टाई स्टेट बफर का काम, क्लियर है। तो यहाँ पर जो है हमें बता रहे थे आपको जीरो वन जीरो वन का रोल बता रहे थे, तो ए वाला यहाँ पर वन है, यहाँ पर जीरो होगा, तो फिफ्टी परसेंट से जब ये जाते हुए मान लीजिए हाई आ रहा था, यहाँ से लो हुआ अगर, तो इसके फिफ्टी परसेंट से नीचे यहाँ पर कहीं पर सर्कल लगाया हमने, यहाँ पर बिल्कुल नीचे नहीं लगाया है, नीचे से थोड़ी सा ऊपर, नीचे से थोड़ी और ऊपर से थोड़ी सा नीचे लगा दिया हमने, और यहाँ पर यहाँ लगाया, यहाँ पर यहाँ लगाया, एंड हुआ जहाँ पर, क्लियर। तो इसका मतलब क्या है, जब रीड बार लो हो गया तभी रीड ऑपरेशन होगा। जब रीड ऑपरेशन होगा तो क्या होगा, देखिए अभी टी वन टाइम में एड्रेस पहुंचा था, इस बस का रोल बहुत है, टी वन टाइम में एड्रेस भेजेगा, तो जब टी वन टाइम में एड्रेस, अब टी टू टाइम में क्या पहुंच, क्या भेजना है, टी टू टाइम में हमें एड्रेस नहीं भेजना है, एड्रेस तो पहुंच चुका T one time, T two time में हमें डेटा भेजना है, और जब डेटा भेजना है तो एल ई कैसा होना चाहिए, लो अभी अभी बताए थे हम, यहाँ लिखे भी थे, एल ई लो हो गई तो हमने लो कर दी। लेकिन अब, अब डेटा इनपुट आउट, सॉरी, अब microprocessor डेटा क्या होना है, क्या होना है, राइट करना है। राइट करना है अगर, तो यहाँ पर राइट बार सिग्नल जीरो होना चाहिए तभी तो राइट ऑपरेशन होगा, और आई ओ डब्ल्यू भी जीरो होना चाहिए तभी राइट ऑपरेशन होगा। राइट ऑपरेशन होगा तो क्या होगा, तो क्या होगा, तो यहाँ से सिग्नल जाएगा, ऐसे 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 बना रहे हैं हम, ऐसे ऐसे जाएगा, इसको मिला देना, इसको ऐसे ऐसे करके यहाँ मिला देना, ऐसे ही। जब तब यहाँ पर देखिए कंट्रोल सिग्नल जाता है, ये क्रॉस किया यहाँ पर, क्रॉस का मतलब अब डेटा के अकॉर्डिंग, डेटा जैसा आ होगा उसके according low high low high adjust हो गए होंगे। तो देखो हाई वाला लो हो गया, लो वाला हाई, इसका मतलब सब नहीं हुए हैं, डेटा के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो गए, इसलिए क्रॉस लगाया जाता है। यहाँ पर भी क्रॉस लगा हुआ है, नया डेटा जो आ रहा है एड्रेस या डेटा उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट होगा, लो हाई लो हाई, <clears throat> क्लियर है। तो यहाँ पर ये सर्कल बन गया, यहाँ पर इसमें अभी कुछ नहीं लिखा, इसको एंड कर दें। यहाँ पर इसको जब हाई होगा तो इसको हाई से जोड़ा, इसको यहाँ से एंगल बना दो, डॉट डॉट करके यहाँ जोड़ देना, और ये भी हाई हो गया। ये इसको जोड़ना ना भूलें, क्योंकि ये जब नहीं कनेक्ट होते हैं तो पूरे डायग्राम में नज़र इसी पे पड़ती है, तो कनेक्ट दिख ही नहीं रहा, अधूरा लगता है फिगर।
क्लियर है? तो इनको क्यों कनेक्ट करते हैं हमने समझ लिया है कि जब रीड बार लो से नीचे जाएगा, लो जाएगा, जीरो से थोड़ी ऊपर लो जाएगा, तभी जो है यहाँ पर डेटा फ्लो। जब तक राइट ऑपरेशन नहीं होगा तब तक डेटा ही नहीं आएगा, तब तक डेटा नहीं आएगा तो राइट ऑपरेशन होगा। तो यहाँ पर राइट ऑपरेशन होगा तो इसमें क्या होगा, फिर इसमें क्या फ्लो होगा, क्या फ्लो होगा, जो आउटपुट पोर्ट पर डेटा भेजना था आठ बिट का वो आएगा। तो यहाँ पर क्या लिखा जाएगा इस ब्लॉक में, जैसे इसमें लिखा था एट बिट पोर्ट एड्रेस, इसमें भी, तो इसमें क्या लिखा जाएगा, इसके अंदर, इसके अंदर लिखा जाएगा <clears throat> क्या, एट बिट, एट बिट क्या डेटा, डेटा फ्रॉम कहाँ से भाई, from accumulator to, from accumulator to कहाँ, output port, output port. Zoom करके समझें और सुने तो यहाँ पर क्योंकि कम है जगह इसलिए आउटपुट पोर्ट मतलब डेटा एट बिट का उठा कहाँ से आया, माइक देखिए आउटपुट पोर्ट पर कोई भी डेटा जाता है सिर्फ microprocessor के एक जगह से जाता है, कहाँ से, एक्यूमुलेटर से। तो आउटपुट पोर्ट पर eight bit data from accumulator, यहाँ पर म्यूपी भी लिख सकते थे, म्यूपी में बात स्पष्ट नहीं हो रही थी, लेकिन म्यूपी के कौन से हिस्से से, एक्यूमुलेटर से, एक्यूमुलेटर से डेटा जाएगा कहाँ पर, आउटपुट पोर्ट पर। आउटपुट पोर्ट पर क्या लगा होगा, डिस्प्ले डिवाइस लगी होगी, डिस्प्ले डिवाइस। जब डिस्प्ले होगा, जब कहीं पर कोई चीज डिस्प्ले करना हो तो वहाँ राइट ऑपरेशन होता है। जैसे हम इस बोर्ड पर, व्हाइट बोर्ड पर हम डिस्प्ले कर रहे हैं तो हम कैसे डिस्प्ले कर रहे हैं, हम राइट ऑपरेशन कर रहे हैं। वो आप लोग इसी बोर्ड से डेटा उठा रहे हैं तो कैसे उठा रहे हैं, आप लोग रीड ऑपरेशन कर रहे हैं बोर्ड से। हम राइट, जब किसी को डिस्प्ले करना है तो राइट ऑपरेशन। आउटपुट पोर्ट पर क्या होना, डिस्प्ले होना या प्रिंट आउट निकलना है, प्रिंट आउट निकलना है या डिस्प्ले होना है तो उसमें राइट ऑपरेशन परफॉर्म करना होगा, इसलिए राइट। तो ये वाला बिल्कुल स्पष्ट होना चाहिए। और ये इनपुट से कोई भी डेटा आएगा सिर्फ एक्यूमुलेटर में जा सकता है, म्यूपी में, ये एक्यूमुलेटर की जिम्मेदारी है। और आउटपुट पर कोई भी डेटा जाएगा किसी दूसरे register G P R B C D E H L से नहीं जा सकता, किसी भी रजिस्टर से नहीं जा सकता, सिर्फ microprocessor के एक्यूमुलेटर से जा सकता है यहाँ पर। क्लियर है। इसके बाद यहाँ पर डॉट डॉट हो गया। डॉट डॉट क्यों हो गया है, डॉट डॉट का मतलब डेटा जहाँ जाना था पहुंच चुका है, पहुंच चुका है, इसके फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा ना ले जाएं, और इसको यहाँ पर पहुंच चुका है। अब बस क्या कर रही होगी, क्योंकि बसेस पर, बसेस पर डेटा जो है कितने देर के लिए, माइक्रो सेकेंड समय के लिए रहता है, माइक्रो सेकेंड समय के लिए बस खाली हो जाती है। जब बस खाली हो गई तो उसे ना लो सिग्नल होगा ना हाई सिग्नल हो, तो हाई इंपीडेंस में चला गया। क्लियर है। यहाँ पर एक चीज का ध्यान दें, यहाँ पर जब हमने आई ओ आर का खींचा होगा और मेमोरी रीड का, तो यहाँ पर डॉट डॉट किया था दो तीन बार, यहाँ पर जैसा ये डॉट डॉट है इनके बीच में, जब क्रॉस, यहाँ पर क्रॉस डायरेक्ट है क्योंकि ये IOW है, राइट करना है, पीछे से डेटा आ गया तुरंत उसने रख लिया, तुरंत उसने रख लिया, क्लियर है, इसलिए वो तुरंत ले लेता है। लेकिन रीड करना होता है अगर, तो थोड़ी सा उसको डेटा देने में टाइम लगता है। जैसे हम आपसे कहें कि एक लाख रुपया रख लो, तो आप पहले पकड़ लोगे तो सोचोगे कि लेना है। यदि हम कहें यार एक लाख रुपया दो, तो तुम थोड़ी सा टाइम लगाओगे, सोचोगे, एक प्रोग्राम एग्जीक्यूट करेगा आपके दिमाग में, मेरे पास है या नहीं, मेरे खर्च के बाद बचे हैं नहीं, या फिर ये सोचोगे कि जो है ये वापस करेगा या नहीं, तुरंत एक प्रोग्राम अंदर ही अंदर रन करेगा, मेरा अच्छा फ्रेंड है या नहीं, मुझे पैसा देना चाहिए नहीं, ये वापस करेगा या नहीं, बहुत सारे प्रोग्राम तो देने में टाइम लगेगा। क्लियर है? क्लियर। अब जो है तो डेटा लेने में टाइम नहीं लगता, डेटा देने में। यहाँ पर डेटा लेना था आउटपुट पोर्ट को, इसलिए तुरंत रिसीव कर ली, इसलिए हाई इंपीडेंस में यहाँ पर डॉट डॉट नहीं हो पाया, तुरंत उसने लेने के लिए तैयार हो गया। क्लियर है? अब यहाँ पर हमने कहा था यहाँ पर कोई नंबर होगा, कोई नंबर होगा, उसको थोड़ी सा और एक्सप्लेन कर दें। देखिए थ्योरी में जो समझना है, बनाना है, जितना कॉपी पर बनाने को आता है तो सिर्फ इतना ही बनाना है, बनाना है तो सिर्फ इतने की ही जरूरत है। अगर और इसको बिल्कुल फंडामेंटल क्लियर करना है तो एक इंस्ट्रक्शन का एक एग्जाम्पल दे रहे हैं। अब हमें ये भी पता बहुत सारे लोग ऐसा पढ़ रहे होंगे जिनने अभी इंस्ट्रक्शन पढ़ी नहीं होगी, जिसने पढ़ी है वो उसको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। आप जो समझाने वाले ये तो खत्म हो गया, लेकिन इसी का फंडामेंटल अभी बहुत सारे क्वेश्चनों के जवाब नहीं हुए हैं। अभी क्वेश्चन आपके दिमाग में बना रहेगा, हमें सोच रहे हैं हमसे पढ़ने के बाद फिर एक भी क्वेश्चन दिमाग में ना रहे, पूरी हंड्रेड परसेंट बात स्पष्ट हो जाए। तो जैसे आई ओ आर का इनपुट आउटपुट रीड का Timing Diagram खींचा तो हमने कौन सी इंस्ट्रक्शन बताई थी आपको, एक इंस्ट्रक्शन बताई थी इनपुट से डेटा लेने के लिए इन इंस्ट्रक्शन। ऐसी आउटपुट पर डेटा भेजने के लिए पूरे microprocessor में दो सौ छप्पन इंस्ट्रक्शन हो सकते हैं, जिसमें दो सौ छियालीस ही डिफाइन है आज तक, दो सौ छप्पन डिफाइन नहीं है eight zero eight five microprocessor में, क्योंकि फोर, आ, एट बिट का, वो सॉरी, ऑप कोड जो है किसी भी इंस्ट्रक्शन का ऑप कोड एट बिट का होता है, two to the power eight करेंगे दो सौ छप्पन हो सकती थी इंस्ट्रक्शन, लेकिन जब इंजीनियर लोगों ने बनाया उस टाइम तो दो सौ चवालीस ही भी बनाई, इससे ज़्यादा उन्हें समझ में नहीं अब क्या जरूरत है, इतने में वो सेटिस्फाई हो गए, इसलिए दो सौ चवालीस बनाई, दो सौ छियालीस उसके बाद जो है खत्म। फिर microprocessor eight zero eight six है, बहुत हाई लेवल के microprocessor आ गए तो फिर इसमें सुधार नहीं हुआ, इसलिए दो सौ छियालीस ही डिफाइन है। जबकि बहुत से लोग बताते हैं दो सौ छप्पन इंस्ट्रक्शन होती, नहीं हो सकती थी लेकिन है नहीं, है दो सौ छियालीस ही। तो माइक्रो अब देखिए दो सौ छियालीस इंस्ट्रक्शन में से दो इंस्ट्रक्शन है, इनपुट से डेटा लेने के लिए और आउटपुट पर भेजने के लिए। एक है इनपुट से डेटा लेने के लिए, वो कौन सी इंस्ट्रक्शन है, इन इंस्ट्रक्शन, इन, और आउटपुट पर डेटा भेजने के लिए एक इंस्ट्रक्शन है, कौन सी, आउट। आउट कैसे लिखते हैं इंस्ट्रक्शन, आउट हम यहाँ लिखते हैं आउट, और यहाँ क्या लिखेंगे, एट बिट क्या पोर्ट एड्रेस। आउट इंस्ट्रक्शन है एट बिट का पोर्ट एड्रेस। मान लीजिए हमने टू थाउजेंड एच पर लिख दी, ये तो प्रोग्राम काउंटर में चलता रहेगा। अब ध्यान से समझिएगा बात को, अब जिसको समझ में ना आए तो टेंशन ना लें, क्योंकि जब इंस्ट्रक्शन पढ़ोगे आज इतना तो समझ में आ जाएगा, ये ऐसा कुछ आगे पढ़ने वाले हैं हम, और निश्चित तौर जब हम बात बिठा लेंगे, इसको समझाएँगे तो आपकी बात फिर बैठ जाएगी, आपको समझ में जरूर आ जाएगा कि हाँ ऐसा होता है। लेकिन फिर आपको इंस्ट्रक्शन भले ही ना पढ़ी हो, इतना हम समझा देंगे कि आपको एक बार ये जरूर लगेगा कि हाँ अब समझ में आ गया है, भले ही इंस्ट्रक्शन ना पढ़ी हो। तो आउट इंस्ट्रक्शन आपने नहीं पढ़ी हमें पता है, या पढ़ी है तो बहुत अच्छे समझ में आ गया, तो जो पढ़ी होगी तो फंडा क्लियर नहीं होगा, आज फंडा क्लियर हो जाएगा, बस इतना सा है। देखिए जब आउट इंस्ट्रक्शन लिखी, कहाँ लिखी हमने? 2000 एड्रेस पर लिखी। कितने एड्रेस पर? 2000 एड्रेस पर। तो ये किसमें चलेगा? प्रोग्राम काउंटर में। तो ये जब हम इंस्ट्रक्शन प्रोग्राम लिखते हैं तो कहाँ हो जाता है वो स्टोर? मेमोरी में। कोई काम नहीं होता, सिर्फ मेमोरी में स्टोर करता है। तो 2000 मेमोरी लोकेशन पर क्या स्टोर हो गया? इस इंस्ट्रक्शन का 8 बिट का कोड होगा, कोई 8 बिट का कोड होगा, तो वो यहाँ पर स्टोर हो गया। एक्स एक्स एच मान लिया हमने, don't care don't care H, हमें कोड पता नहीं है, रटना नहीं है किसी इंस्ट्रक्शन के, इसलिए don't care don't care H लिख रहा हूँ। एच लिखा नहीं है इसलिए समझ लें कि एच में है। 8 बिट का ये, 4 बिट का ये है, डोंट केयर, ये डोंट केयर भी 4 बिट का है, हेक्साडेसिमल में है, क्लियर है। तो 8 बिट का है। इसके बाद ये इस इंस्ट्रक्शन का जो है 2 बाइट की इंस्ट्रक्शन है, तो इसको सही से लिख लूँ मैं, एक एग्जाम्पल लिखे कैसे लिखूंगा मैं, 2000 एच पर मैं लिखूंगा, एक इंस्ट्रक्शन लगाऊंगा आउट, आउट के आगे मैंने लिख लिया मान लीजिए F F H port address दे दीजिए। पोर्ट एड्रेस है 8 बिट पोर्ट एड्रेस, जैसे यहाँ लिखा था आउट के आगे 8 बिट पोर्ट एड्रेस, ये है पोर्ट एड्रेस। कितना बताए थे अभी, जीरो जीरो एस से एफ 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 के बीच में कुछ भी हो सकता है। हमने बोल लिया ये डेटा नहीं है, ये एड्रेस है पोर्ट का। 256 पोर्ट है, इनमें से एक से डेटा उठा, एक को डेटा भेजना है सिर्फ। अब जब इसको लिखेंगे आप तो इसका 8 बिट का कोई कोड होगा इस इंस्ट्रक्शन का, तो वो स्टोर करेगा, तो मेमोरी में स्टोर कर लिया। 2000 पर लिखी थी, 2001 पर क्या होगा, अपने आप पीसी में इंक्रीमेंट हो गया होगा, इंक्रीमेंट है डिक्रीमेंट है एड्रेस लिखा, तो वहां पर क्या रख लेंगे, जिसमें 8 बिट का ये था पोर्ट एड्रेस एफ एफ एच, तो ये एफ एफ एच यहाँ आ गया, ये 2001 पर इसने रखा। अब प्रोग्राम जब लिखा आपने स्टोर हो गया, जब स्टोर हो गया, जब इसको एग्जीक्यूट करेंगे आप, तो आप microprocessor को भेजेंगे प्रोग्राम एग्जीक्यूट करने के लिए, तो वो 2000 पर आ जाएगा। 2001 पर था जहां पर भी था, वो स्टार्टिंग के एड्रेस पर आ जाएगा। तो हम यही मान लेते 2000 से लिखा आपने, यहाँ से ये उठा के ले जाएगा। ये क्या है इंस्ट्रक्शन का? इंस्ट्रक्शन का ये don't care don't care H क्या है? डेटा नहीं है, इंस्ट्रक्शन का ऑप कोड है, ऑपरेशन कोड। ऑपरेशन कोड जैसे ही उसको मिलेगा I R में जाएगा इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में, जैसे ही उसकी डिको-, डिकोडिंग होगी instruction decoder machine cycle, microprocessor पूरी बात देखिए ब्लॉक डायग्राम पता होना चाहिए। हम यहाँ से बोल रहे हैं आपका दिमाग वहीं जोड़ना चाहिए ब्लॉक डायग्राम। इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में जाएगा 8 बिट का कोड, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर भी 8 बिट का था, उसके नीचे लगा था instruction decoder and machine cycle encoder. तो इंस्ट्रक्शन डिकोडर में हुई, तो जब इसको उठाया तो कौन सी मशीन साइकिल चली, O F, op code fetch machine cycle चली। उसका timing diagram हमने पढ़ाया, पहले वही पढ़ना है तब इनमें आना है। वो एफ में कितने टी खर्च होते थे, 4 टी खर्च होते थे। जब जैसे ही ऑप कोड आया और उसने ऑप कोड की डिकोडिंग हुई, उसको क्या बात आ गई समझ में microprocessor को। जैसी डिकोडिंग हुई इस ऑप कोड की, एक्स एक्स एच जो डोंट केयर डोंट केयर एच लिखा, जैसी डिकोडिंग हुई, अच्छा उसको समझ में आया, ओ अच्छा हमें जो है आउटपुट पोर्ट पर 8 बिट का डेटा भेजना है, मतलब आउटपुट पोर्ट पर डेटा भेजना है, इतना आ गया उसको समझ में। अभी उसको ये नहीं आया समझ में, अभी उसको ये नहीं आया समझ में कौन से पोर्ट पर भेजना, वो 256 है, और ना उसे ये पता अभी तक कौन सा डेटा भेजना है। <clears throat> क्लियर है? microprocessor को जब तक वो होता नहीं, उसे जस्ट पहले तक कुछ पता नहीं होता क्या करना है हमें। अब उसे पोर्ट नहीं पता अभी, तो ओ एफ चला गया, फोर्टी के बराबर टाइम खर्च हो गया। अब वो जो है 2000 का 2001 प्रोग्राम अपने आप एग्जीक्यूट करेगा और 2001 पर जो एफ एफ रचा था इसको उठाने आएगा। जब इसको उठाने आएगा तो कौन सी machine cycle चलेगी? मेमोरी से डेटा उठा के ले गया तो कौन सी चलेगी? machine cycle एम आर चलेगी। मेमोरी रीड machine cycle का timing diagram इससे पहले पढ़ा होगा। पहले देखिए timing diagram पांच हमने पढ़ाए हैं। पांच में सबसे पहले ऑप कोड फैच का पढ़ना है, फिर इनपुट आउटपुट रीड का पढ़ना है, फिर इनपुट आउटपुट राइट का I O R I O W, sorry memory read और मेमोरी राइट का, मेमोरी रीड और मेमोरी राइट का दो और तीन, O F M memory read memory write का timing diagram. फिर उसके बाद पढ़ना है आई ओ आर का चौथे नंबर पर इनपुट आउटपुट रीड। सबसे लास्ट में है, लास्ट में IOW, पांच machine cycle. क्लियर, क्रम से पढ़ें, हमारे वीडियो डाले हैं, हर एक का एक एक वीडियो बना दिया हमने छोटा छोटा, ठीक है। तो ये एम आर चलेगा, एम आर में कितने टी खर्च होते हैं? थ्री, थ्री टी। तो अभी कितने टी हो गए हैं? फोर्टी थ्री टी। जब टी थ्री टी आया तो उसको ये पता लग गया एफ एफ से कि जो डेटा ले जाना है कौन से पोर्ट पर ले जाना। देखिए दो machine cycle चल चुकी हैं, उसका अब पोर्ट का एड्रेस पता लग गया, कौन सा पोर्ट का एड्रेस पता लग गया? एफ एफ एच पता लग गया, एफ एफ एच पता लग गया, एफ एफ एच जो पोर्ट का एड्रेस है उस पर ले जाना। दो सौ छप्पन में से एक सेलेक्ट कर लिया उसने एफ एफ एच वाला, एफ एफ एच वाला तैयार हो गया डेटा लेने के लिए। अभी पहुंचा नहीं डेटा, क्लियर है। अभी एक machine cycle और चलेगी लास्ट में, एक machine cycle और चल रही है, अभी ध्यान रखिएगा इसमें दिख नहीं रही थी, एक machine cycle अभी और चलेगी। तो इसमें तो ओ एफ चलेगी थी, इसमें एम आर चली थी फोर प्लस थ्री, अभी दो चल चुकी हैं, दो machine cycle, अभी काम नहीं हुआ। इससे समझ में आया क्या करना था, इससे उसका पोर्ट एड, आउटपुट पोर्ट का एड्रेस मिल गया, अभी काम नहीं हुआ जो करना था। करना क्या था, अक्यूमुलेटर से, microprocessor के अक्यूमुलेटर से आउटपुट पोर्ट पर एट बिट का डेटा भेजना है, वो अभी पहुंचा नहीं है। दो machine cycle चल चुकी हैं, दो machine cycle, आराम से समझिए, एक बार में समझना है तो दो बार में समझिए। दो machine cycle चल चुकी हैं, काम अभी हुआ ही नहीं। पहले में उसे समझ में आया क्या करना है, दूसरे में उसको आउटपुट पोर्ट का एड्रेस मिल गया। अब तीसरी machine cycle और चलनी है, कौन सी तीसरी कौन सी चलेगी कोई बता सकता है? तीसरी machine cycle एक और चलेगी, कौन सी? यही वाली चल रही है, I O W, I O W input output write machine cycle. तो input output write machine cycle में कितने टी स्टेट लगते हैं? Three T state. तो अब कौन सी machine cycle चलेगी? आई ओ, IOW चलेगी। तो इसमें कितने, कौन सी, इसमें डैश है भाई, यहाँ तो कुछ था ही नहीं। इसमें कितने टी लगे थे? ओ एफ में फोर टी, इसमें थ्री टी, इसमें थ्री टी। तो कोई पूछे कि इन इंस्ट्रक्शन और आउट इंस्ट्रक्शन में कितने टोटल टी खर्च होते हैं, तो four plus three plus three ten T खर्च होते हैं ऑपकोड फैच machine cycle उसमें, सॉरी आउट इंस्ट्रक्शन में। आउट इंस्ट्रक्शन में कितने machine cycle जो है टेन टी स्टेट खर्च होते हैं, तीन machine cycle चलती है आउट इंस्ट्रक्शन में, O F, M R, M R और तीसरी होती है IOW. IOW में तीन टी स्टेट कौन सी लगी हैं उनका हिसाब किताब है यहाँ पर, इसका IOW का हिसाब किताब है। टी वन टाइम में तीन टी लगनी थी ना, three T, three T, T one, T two, T three, three T लग गई, थ्री टी का हिसाब किताब है यहाँ पर। तो जब यहाँ पर कहाँ भेजना है पोर्ट पर एड्रेस, ध्यान समझिए यहाँ पर क्या था, eight bit port address. Port address कितना है इसमें कोई बता सकता है? अब इंस्ट्रक्शन पढ़ ली, पोर्ट एड्रेस कौन सा था, आउट के आगे क्या लिखा रहता, आउट के आगे एट बिट पोर्ट एड्रेस लिखा रहता था। आउट के आगे कितना लिखा, एफ एफ एच। तो यहाँ से क्या जाना है, एट बिट का एड्रेस कौन सा, एफ एफ एच, कितना, एफ एफ एच जाना है एट बिट का। हमने कहा था जो इससे फिल होगा वही इससे फिल होगा, तो यहाँ से क्या जाएगा, इससे भी एफ एफ एच जाएगा। ये है पोर्ट एड्रेस, ये पोर्ट एड्रेस है F F H, F F H. तो इसमें एक लास्ट चीज रह गई है, इसमें लास्ट चीज रह गई है क्या, कि इसमें जब टी वन टाइम फिनिश होता है, जब टी वन टाइम जैसे ही फिनिश होता है, तो हमने बताया था कि पीसी में 2000 चलता है, 2001 चलता है। तो पीसी में प्रोग्राम काउंटर में जितना भी था, तो उसमें जैसे ही टी वन टाइम खत्म होता है, वैसे ही पीसी में PC equal to PC plus one हो जाता है, मतलब पीसी का इंक्रीमेंट हो जाता है। तो यहाँ पर आपको जब टी वन टाइम खत्म हो, टी टू टाइम में यहाँ पर ये जरूर लिखना है PC equal to PC plus one, इसको जरूर लिखना है जब इसका timing diagram बनाएंगे, PC equal to PC plus one, मतलब प्रोग्राम काउंटर में जो 2001 था, जो 2000 था यदि, तो 2000 का क्या हो जाएगा, इंक्रीमेंट हो जाएगा। प्रोग्राम काउंटर के नीचे इंक्रीमेंट है, डिक्रीमेंट है, एड्रेस लैच लगा था तो वो इंक्रीमेंट कर देता है, क्योंकि प्रोग्राम काउंटर है, पीसी का मतलब प्रोग्राम काउंटर क्या करता है, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का एड्रेस हमेशा इंडिकेट करता है जहां पर नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो जानी है। तो जो 2000 पर तो ये काम चल रहा है, तो 2001 की तैयारी कर लेता है, तो टी टू टाइम में यहाँ पर लिखना है PC equal to PC plus one, ठीक है। तो ये वीडियो बस इतना ही रहने दें, अब मुझे लगता है कि अब समझ में आ गया होगा, ठीक है। Okay, thank you, thank you.